चलो बेटा ऐसा करो, ये डाल दिया एक्सरसाइज 6.2 NCERT। अच्छा पहला क्वेश्चन, सारे बच्चे ये क्वेश्चन लिखेंगे बेटा और ये डायग्राम बनाओ, और डायग्राम बनाने के बाद पहले ट्राई करो, आंसर निकालो, ठीक है सारे बच्चे आंसर निकालो, उसके बाद हम लोग डिस्कस करेंगे। बहुत आसान है, थोड़ा जल्दी जल्दी करोगे, ठीक है। ये आज एक्सरसाइज फिनिश करनी है।
पहले दो मिनट।
हाँ सुनो बेटा, अब इसमें करने का बड़ा आसान सा तरीका है। जैसे एक रेशियो गिवन है तो ऐसे नहीं लिख सकते, let let y equal to three a ले लो बेटा और z इक्वल टू ले लो सेवन ए, ले सकते हैं। A B line C D line के पैरेलल है, A B line C D line के पैरेलल है बेटा। अच्छा A B line C D line के पैरेलल है और सी डी लाइन किसके पैरेलल है, ई एफ लाइन के। एंड एंड ये अगर इक्वेशन मैंने वन लिख दी और मैंने इसको लिख दिया सी डी पैरेलल है ई एफ के, इसको अगर मैंने इक्वेशन नंबर टू लिख दिया तो फ्रॉम वन एंड टू क्या हो गया बेटा,
AB is parallel to EF.
मतलब सीधी बात है ये वाली साइड अगर इसके पैरेलल है, ये वाली इसके पैरेलल है, तो तीनों आपस में पैरेलल नहीं हो गई। तो मैं लिख सकता हूं यहां से A B is parallel to C D is parallel to E F, ये हो गया, तीनों पैरेलल हो गई। जब पैरेलल लाइन है तो पैरेलल लाइन में ढेर सारे कंसेप्ट लग जाते हैं। जैसे मान लो बेटा इन दोनों की मैं बात करूं तो ये एक्स और वाई कौन से एंगल है, को इंटीरियर है, ये ट्रांसवर्सल लाइन का काम कर रही है। कोई दो पैरेलल लाइन को अगर कोई तीसरी लाइन कट कर रही हो बेटा ऐसे, तो वो क्या बोलते हैं उसको, ट्रांसवर्सल का काम। ये तो ये एंगल और ये मिला के कितना हो जाएगा बच्चा, तो तुम लिख सकते हो x plus y, x plus y equal to one eighty degree, और आगे क्या लिख सकते हो बोलो, को इंटीरियर angles.
Sir Linear pair नहीं लिख सकते।
लीनियर पेयर कैसे लिख सकते हो बेटा, नहीं ना, एडजेसेंट कहाँ है, लीनियर पेयर नहीं लिख सकते।
एडजेसेंट थोड़ी ना है।
एक चीज लिख दी, आगे बता बेटा, आगे तुम्हारे पास में ये वाली लाइन देखते चलना मैं क्या लिख रहा हूं,
सर उसके अलावा एक्स और जेड इक्वल हो ऑल्टरनेटिव
अरे बहुत बहुत चीजें हैं। देखो ये वाला जो एंगल है ना, ये एंगल और ये एंगल आपस में बिल्कुल इक्वल होगा। बीच की लाइन थोड़ी देर के लिए भूल जाओ, भूल गए, बीच की लाइन भूल जाओ। अब मेरे को बताओ ये वाला एंगल और ये एंगल इक्वल होंगे कि नहीं होंगे, कौन सी प्रॉपर्टी से, ऑल्टरनेट इंटीरियर angles.
ऑल्टरनेटिव।
तो मैं डायरेक्ट लिख सकता हूं angle x x equal to angle y, sorry z, उससे लिखने से मिलेगा क्या? हाँ अच्छा एक चीज और देखो, ये लिखने से पहले अगर मैं ना लिखना चाहूँ, एक मिनट देखना सारे बच्चे अभी लिखेंगे उसको। अगर ये बेटा y है तो ये कितना होगा?
Angle sir Y
ये भी y होगा कि नहीं होगा? कौन सी प्रॉपर्टी लगा दी मैंने?
vertical
वर्टिकली अपोजिट एंगल। इन दोनों का सम कितना होगा?
one eighty
180 होगा। तो y प्लस, और अभी अभी क्या बताया था इस बच्चे ने, x इक्वल टू z होगा। कौन सी प्रॉपर्टी बेटा?
alternative
इसके क्वेश्चन के करने के ढेर सारे तरीके हैं, कोई टेंशन नहीं, ठीक है। अच्छा एक तो ये आ गया, एक चीज और, इन दोनों का सम कितना बन जाएगा बेटा?
one eighty
तो मैं लिख सकता हूं y plus z equal to one eighty degree. अच्छा, और यहाँ पे, यहाँ पे तुम चाहो तो थोड़ा बहुत चेंज भी कर सकते हो। जैसे यहाँ पे क्या लिख सकते हो बेटा, इस y की जगह क्या लिख सकते हो? नहीं y की नहीं, अच्छा वो तो वही सेम इक्वेशन बन जाएगी, कोई फायदा नहीं है, कोई फायदा नहीं है।
sir हमारे पास ऊपर वो है ना थ्री ए और सेवन ए।
और क्या गिवन है बेटा? अब यहाँ पे देखो y की वैल्यू कितनी गिवन है, देखो बेटा कितनी है, यहाँ पुट कर दो थ्री है, और z की कितनी गिवन है, इन दोनों को अगर मैं ऐड कर दूं तो कितना बन गया, टेन ए इक्वल टू अगर ए वन एट्टी है, जीरो से जीरो कैंसिल, ए की वैल्यू कितनी आ गई, अच्छा ए आ चुका है।
ए वन एटी
अब मैं यहाँ कर रहा हूँ, ए आ गया, इसका मतलब है मेरे पास y आ गया, y कितना आ गया थ्री इंटू,
सर जेड ना निकाल लें हम सीधा सर उससे एक्स
क्या ओनली z चाहिए क्या?
सर हमें एक्स चाहिए।
अच्छा हाँ ठीक है, ओनली वो चाहिए, तो हमें ये निकालने की कोई जरूरत भी नहीं। आगे देखो बेटा, x किसके इक्वल है, z के, तो एक काम करते हैं पहले z निकाल देते हैं, तो z इक्वल टू कितना बन जाएगा, सेवन इंटू एटीन, कितना बन गया one twenty six.
One twenty six.
Therefore, therefore x equal to कितना आ गया बेटा, x इक्वल टू z है और ये दोनों वन ट्वेंटी सिक्स आ गया, तो x equal to one twenty six degree correct answer. इसको करने के ढेर सारे तरीके हैं, ऐसे भी कर सकते हो, ठीक है बेटा, ये आसान तरीका ही लग रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। चलो जल्दी लिखो, लिख लिया ना सारे बच्चों ने, मैं चेंज कर दूं। चलो नेक्स्ट सवाल, ये वाला पहले डायग्राम बनाओगे। यहाँ पे बेटा ये 90 डिग्री है, ठीक है, कहीं लिखा है क्या 90? हाँ ये लिखा है, E F parallel to, perpendicular to C D, तो ई एफ मतलब ये वाला, सॉरी ई एफ मतलब यहाँ पे 90 है बच्चा, ये
Sir C D के परपेंडिकुलर है ना सर दोनों साइड होगा ना।
तो ये E F perpendicular to C D, हाँ इधर नीचे रहेगा, और दोनों साइड पैरेलल हैं, ए भी पैरेलल, अरे बेटा दोनों ही हो गया ना, दोनों ही हो गया, चलो ये भी है वो भी है, जल्दी करो, बहुत आसान है अब तो, जब परपेंडिकुलर है तो वो 90 वाला कंसेप्ट लगाओ, सॉल्व करो, ट्राई करो 2 मिनट में। यहाँ देखो डायग्राम में यहाँ से आधे से ज़्यादा चीज़ें कर सकते बेटा। ये कितना एंगल, ये पूरा कितना है,
One twenty six.
ये क्वेश्चन में गिवन है एंगल जीईडी। एंगल जीईडी बेटा दे रखा है 126। अच्छा ये जीईडी को मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ, G E F plus F E D लिख सकता हूँ कि नहीं, क्योंकि इसका प्लस इसका सम इक्वल टू है 126, तो मैं इसको लिखूंगा angle G E F plus 90 plus 90 equal to 126, 126 degree. तो angle G E F equal to आ गया बेटा 126 माइनस 90 कितना आया बेटा बोलो, 36 डिग्री। ये तो तुम्हारा आंसर हो गया। ये पूछा था कि नहीं, जी ई एफ, एक पार्ट तो देखो तुम्हारा आंसर आ चुका, डन, एक पार्ट तो हो गया। नेक्स्ट, नेक्स्ट पार्ट के बारे में सोचते हैं, निकुंज बताएगा। निकुंज ये बता, ये वाली साइड और ये वाली साइड आपस में प-, पैरेलल है। एक सेकंड रुकना बेटा, एक, अच्छा मैं किससे पूछ रहा था, कहाँ गया निकुंज, कहाँ गया? हाँ बेटा, ये वाली ए बी साइड और सी डी साइड दोनों पैरेलल हैं। अगर ये पैरेलल हैं तो बीच में ये क्या कर रही है, ये ट्रांसवर्सल का काम करेगी। ये वाला एंगल और ये एंगल आपस में इक्वल होंगे कि नहीं होंगे, कौन सी प्रॉपर्टी से, ऑल्टरनेट इंटीरियर। ये पूरा एंगल कितना था बेटा, 126, तो ये पूरा कितना हो गया 126 डिग्री। एक आंसर तो यहां से आ गया 126। तो मैं कैसे लिखूंगा, मैं लिखूंगा angle A G E equal to होगा angle G E D, G E D. और एंगल जी ई डी ये क्यों होगा, ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल, ठीक है। इसकी वैल्यू ऑलरेडी गिवन है, दैट इज 126। तो तुम्हारे पास एंगल ए जी ई आ गया। दो पार्ट आ चुके हैं, ये भी हो गया बेटा। अब बच-, बचा है एफ जी ई, कहाँ गया एफ जी ई, ये एक स्ट्रेट लाइन है, है ना बेटा। ये 126 है तो ये कितना बचा, कैसे निकालोगे, लीनियर पेयर से। तो मैं, ए, वो कह रहा सही बात है। <laughs> तो लिखेंगे हम लोग angle A G E plus दूसरा एंगल है F G E equal to होगा 180 डिग्री। यहाँ पे लिख दो लीनियर पेयर, मैं शॉर्ट में लिख दे रहा हूँ, ठीक है। इसकी वैल्यू ऑलरेडी पता है 126 plus F G E equal to 180। Solve कर दो बेटा, कितना आ गया, ये 54 डिग्री आ गया। समझ में आया? ऐसे कर के कर लो, सारे आंसर आ गए। डन बेटा, जल्दी करो, नेक्स्ट सवाल करते हैं। ये इंपॉर्टेंट सवाल हैं, हम लोगों के जो एग्जाम होगा ना उसमें ये आएंगे, ठीक है बच्चा।
करो बेटा, लेकिन एग्जाम में ये हिंट नहीं मिलेगी, ठीक है, एग्जाम में नहीं मिलेगी हिंट। क्वेश्चन लिखो, लिखो, डायग्राम बनाओ, करो। सारे बच्चों ने कर दिया?
सर डायग्राम में कर दिया।
तुम भी कर ले बेटा।
सर डायग्राम में कर दिया लेकिन सर लिखने में
देखो क्या करना है, सबसे पहले तो ऐसे लिखेंगे ड्रॉ, इसका कुछ नाम लिख दे रहा हूँ, एस टी, एस टी लिख दे रहे, चलो कोई नहीं,
सर एस टी तो ऊपर आ रही
एस टी नहीं लिखेंगे, कुछ और लिखो बेटा, इसका नाम लिख दो, ए बी लिख दें बेटा, ए बी। सीन कैसा है कि पी क्यू लाइन पैरेलल है एस टी के, हालांकि ये दोनों ऊपर नीचे हैं लेकिन पैरेलल है, ये साइड और ये साइड आपस में दोनों पैरेलल है। तो मैंने एक तीसरी साइड ए बी ड्रॉ करी जो इन दोनों के पैरेलल हो गई। तो कैसे लिखेंगे, draw A B parallel to P Q parallel to S T, S T, ठीक है। इतना काम करा। इतना करने के बाद में अब यहां बताना बेटा डायग्राम में, अगर ये वन वन जीरो है तो ये कितना हुआ,
सेवेंटी
ये सेवेंटी हुआ। कौन सी प्रॉपर्टी लग गई,
को
को इंटीरियर एंगल्स, ठीक है। अच्छा ऐसे ही यहाँ वन थर्टी तो ये कितना हुआ, फिफ्टी डिग्री हुआ।
फिफ्टी
ये तीनों एंगल का सम कितना होगा, लगा दो बेटा, बीच का आंसर आएगा, जल्दी करो।
वन सिक्सटी
अच्छा सुनो बेटा, अब यहाँ लिख भी तो लो, कैसे लिखोगे, ऐसे लिखना, angle P Q R plus angle Q R A equal to one eighty degree. कौन सी प्रॉपर्टी लगेगी बेटा, को इंटीरियर एंगल्स। इसकी वैल्यू ऑलरेडी गिवन है वन वन जीरो, तो angle Q R A equal to आ जाएगा तुम्हारे पास में सेवेंटी डिग्री। ऐसे ही यहाँ पे निकाल दो, angle this plus this equal to one eighty degree, कौन सी प्रॉपर्टी लग गई बेटा, को इंटीरियर। फिर वहां से आ जाएगा। फिर यहाँ पे लीनियर पेयर लगा दो बेटा,
लीनियर पेयर्स थोड़ी ना लगे।
क्यों नहीं लगा सकते इन तीनों में, ये स्ट्रेट लाइन है ना
तो सर लीनियर पेयर
कोई। अब मैं समझ रहा हूं तुम जो कहना चाह रहे हो, अगर एक स्ट्रेट लाइन होती है तो स्ट्रेट लाइन पे जितने भी एंगल होते हैं वो उनका सम तीनों का कितना होता है, वन एट्टी डिग्री होता है। चलो जल्दी करो, ट्राई करो, ट्राई करो। अब देखना बेटा ये कितना हो गया, इन तीनों का सम बताओ, मतलब ढेर सारे तरीके हैं लेकिन मैं यही बारह कर दे रहा हूँ बेटा। Seventy plus angle Q R S plus fifty degree equal to one eighty degree हो जाएगा बेटा। यहाँ से सॉल्व करो, क्यू आर एस कितना आ रहा है
Sixty degree.
वन एट्टी, इन दोनों को ऐड कर लो, इन दोनों को ऐड करके कितना हो गया बेटा वन, वन ट्वेंटी, माइनस करा तो सिक्सटी डिग्री।
Twenty degree fifty twenty
पूछा क्या था देखना एक बार, यही पूछा, ये आंसर हो गया। ठीक है बेटा, कर सकते हो। और कोई तरीका लगाया तुम लोगों ने?
Sir yes sir.
कौन सा वाला दोबारा बोलना,
Sir triangle वाला P Q को एक्सटेंड करके।
अच्छा तुम लोगों ने ऐसे किया होगा, वो भी तरीका बहुत बढ़िया है। कुछ बच्चों ने ऐसे किया होता है, इसको एक्सटेंड किया, करते गए, ठीक है। अब तुम्हारे पास में ये साइड इसके पैरेलल है, ये 70 है तो ये कितना है, 70 है, ये 50 तो ये कितना है, ये 50, ये 50, ये 70 तो ये कितना, 60। समझ में आ गया? ये भी लगा सकते हो, ये भी एक अच्छा तरीका है करने का, कोई भी कर लो बेटा। आगे बढ़े,
सर वैसे इसको करने का एक
ये तो डायरेक्ट सवाल है, कई तरीके हैं इसमें, तो पेन सच बताए ना कोई जरूरत भी नहीं है। देखना बेटा, अगर ये 127 है, ये वाली लाइन ए बी लाइन इसके पैरेलल है, तुम ऐसे भी तो लिख सकते हो कि A B is parallel to C D, ये तो गिवन है बेटा। तो मैं लिख सकता हूँ ये लाइन किस चीज का काम कर रही होगी, बोलो बेटा, ट्रांसवर्सल का काम कर रही होगी।
ट्रांसवर्सल।
ये पूरा का पूरा एंगल जो होगा ये इस एंगल के इक्वल होगा बेटा, तो मैं लिख सकता हूँ angle A P R equal to होगा एंगल पी आर डी। इस एंगल को बेटा मैं लिख सकता हूँ 50 plus Y equal to 127 है ना। यहां से वाई की वैल्यू निकालो, कितनी आ रही है,
Seventy seven degree.
कितना, चलो बेटा एक तो वाई आ गया।
Seventy seven.
आगे सुनो, वाई आ चुका है। तुम लोगों ने एक प्रॉपर्टी पढ़ी होगी एक्सटीरियर वाली। अगर मैं इस ट्रायंगल की बात करूं,
सर उसकी ज़रूरत भी नहीं है सर, फिफ्टी और एक्स ऑल्टरनेट इंटीरियर हो जाएगा।
और एक्स को अल्टरनेट
यहां से भी कर सकते हो, नहीं तो ये भी कर सकते हो 127 equal to X plus Y भी कर सकते हो, दोनों ऑप्शन है। चलो यही कर दे रहे हैं। ये 50 किसके इक्वल बेटा, तो मैं क्या लिख सकता हूं, एक्स इक्वल टू 50 है ना, ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल। अच्छा ये दोनों वैल्यू ले जाके कहां पुट करनी है, एक्स और वाई की वैल्यू चाहिए थी, आ गई। करो जल्दी, लिखना चाहो तो कैसे लिखोगे बोलो,
X equals angle A P
angle A P Q equal to angle P Q R लिख सकते हो बेटा, तो 50 इक्वल टू एक्स। आगे करें नेक्स्ट क्वेश्चन, ये तो कोई किसी का छूट नहीं गया ना, चलो नेक्स्ट करो। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसको करो बेटा, अच्छे से लिखो तो। ये इसका लास्ट क्वेश्चन है, जल्दी करो तो बता सकता है।
सर होने वाला है
चलो मैं बता दे रहा हूं, पहले सुनना बेटा। इस क्वेश्चन में ये कहता है कि पी क्यू और R S two mirror place, two mirrors हैं बेटा, एक, एक ये मिरर है, एक ये मिरर है। मिरर के मिरर में क्या होता है सीन बेटा, तुम लोगों ने अभी angle of incident equal to angle of reflection होता है, है ना। ऐसे सीन समझो, मैं थोड़ा आसान तरीके से बताता हूँ क्योंकि तुम ये पढ़ोगे बाद में।
अगर बी पॉइंट से मैं एक लाइन ड्रॉ करूं ऐसी परपेंडिकुलर कर सकता हूं, इसका नाम मैं इसको, मैं इसके परपेंडिकुलर डालता हूं, परपेंडिकुलर जो लाइन होती है उसी को बेटा हम नॉर्मल बोलते हैं, ठीक है।
वो नॉर्मल होता है।
इसका कुछ नाम रख देते हैं, क्या लिख दें बेटा, चलो इसको मैंने एन लिख दिया, ऐसे यहाँ से भी लिखना है, क्या लिख दूं,
एम।
एम कर दे रहा हूँ, ठीक है। चलो मैंने ये दो काम कर दिए, डन। यहाँ पे एंगल जितने भी हैं इनका कुछ ना कुछ नाम लिख दो। ये एंगल है, इसका नाम लिख दो वन, यहाँ पे लिख दो टू, यहाँ पे लिख दो बेटा थ्री और यहाँ पे लिख दो फोर, लिख दिया, ठीक है। लिखने के बाद में सबसे पहले ये जो मैंने लाइन ड्रॉ करी है, draw B N perpendicular to P Q, perpendicular to P Q and M या सी एम कह सकते हो परपेंडिकुलर टू आर एस, ठीक है बेटा। ये मैंने परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ करी, परपेंडिकुलर, वैसे इसको फिजिक्स में बोला जाएगा तो नॉर्मल बोलते हैं। अच्छा जी, अब मेरे को एक बात बताओ बेटा, सारे बच्चे यहाँ देखेंगे, यहाँ देखेंगे, ये वाली साइड, ये पहले पी क्यू और ये दोनों पैरेलल थी आपस में, ये वाली साइड और ये वाली साइड जब दोनों ही परपेंडिकुलर हैं, क्योंकि ये दोनों पैरेलल हैं, पैरेलल के ऊपर तुम परपेंडिकुलर डालते हो और तो वो परपेंडिकुलर आपस में कैसे हो जाते हैं, पैरेलल हो जाते हैं। तो अगर ये दोनों आपस में पैरेलल हैं, मैं लिख सकता हूं बी एन जो लाइन है बेटा ये पैरेलल है सी एम के, ठीक है। अगर ये दोनों पैरेलल लाइन है तो बीच में ये क्या कर रहा है, ट्रांसवर्सल का काम कर सकता है, कह सकते हो ना। तो एंगल टू इक्वल टू कितना आ जाएगा, एंगल थ्री, मतलब ऐसे में लिख सकता हूं कि angle two equal to angle three. और कौन सा लॉजिक देंगे बेटा, बोलो।
Sir alternate interior.
चलो मैंने एक लिखा ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स लिख सकते हो, लिख सकते हो। आगे देखो, आगे देखो, एंगल वन और एंगल टू आपस में इक्वल होते हैं, ये होता है फिजिक्स का लॉ। क्या लॉ होता है, law of,
Incidence and
law of reflection, भाई इंसिडेंट और ये तो मैं कैसे लिखूंगा, एंगल वन इक्वल टू होता है एंगल टू, और ऐसे ही बेटा एंगल थ्री इक्वल टू होता है एंगल फोर। पहले इतना लिखो, जल्दी करो, पहले इतना लिखो तो। अच्छा इसके आगे लिख भी लो, ये हो गया बाई लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन। चलो मैंने ये लगा दिया प्रॉपर्टी। अब सारे बच्चे एक चीज बताओ, एंगल वन किसके इक्वल है, एंगल टू, एंगल टू किसके इक्वल है, एंगल थ्री, एंगल थ्री किसके इक्वल है, एंगल फोर।
तो सारे इक्वल हो गए। देयरफॉर, देयरफॉर यहाँ तो ऐसे हो गया, एंगल 1 equal to angle 2 equal to angle 3 equal to angle 4 हो गया, हो गया ना बेटा। अच्छा अब एक काम करते हैं, हमें क्वेश्चन में जो पूछा है उस पे चलो।
एंगल वन और एंगल
क्वेश्चन में पूछा है प्रूव करने को, prove that A B is parallel to C D. A B तो बेटा ये है, ए बी अगर इसके पैरेलल दिखानी है तो तुम ये वाला एंगल और ये वाला एंगल अगर इक्वल दिखा दो, 1 2 और 3 4 एंगल जो है इनको इक्वल दिखा दो, तो अपना पक्का हो जाएगा ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स की वजह से। तो मैं क्या लिखूंगा, ऐसे लिखूंगा एंगल 1 प्लस एंगल 2, ये किसके इक्वल हो जाएगा बेटा,
Angle three plus angle four.
एंगल 3 प्लस एंगल 4 के इक्वल हो जाएगा। क्यों हो जाएगा, क्योंकि एक्चुअली है क्या ना, देखो बेटा 2 और 3 तो आपस में बराबर हैं ही, ठीक है, और 1 तुम्हारा 2 के बराबर है, ऐसे ही 3 4 के बराबर है, तो सारे ही बराबर हैं। इसका मतलब यहाँ पे 2 एंगल है, यहाँ पे 2 एंगल है, तो दोनों का सम किसके इक्वल हो गया, ऐसे करके लिख सकते हो। तो ये पूरा का पूरा जो एंगल है इसको मैं लिख सकता हूँ एंगल ए बी सी, और दूसरे वाले को लिख सकता हूँ बेटा बी सी डी। जल्दी करो बेटा, लाइट चली गई है।
सर तो।